सल्मान की फिल्म टाइगर जिंदा है का ट्रेलर देखने के बाद इसाफ पता चल जाता है कि अली अबास जफर और सल्मान खान साहब ने कितनी महनत की है फिल्म में लेकिन अली अबास चाहते थे सल्मान से एक और महनत करवाना किसिंग सीन करवाना चाहते थे लेकिन सल्मान साफ साफ कह दिया कि मैं शाहरोख खान वाली गलती दोहराना नहीं चाहता क्यों भाई क्या है मामला बदाते हैं हम आपको तो जनाब टाइगर जिंदा है का ट्रेलर रिलीज हो चुका है धूम मचा रहा है धूम इतने जादा है कि यूट्यूब पर इसने आधे घंटे के अंदर ही धाई लाग से जादा व्यूस क्रॉस कर लिये थे फिल्म में action है, drama है, कहानी है, realize story है लेकिन romance की बात की जाए तो कहा तो जा रहा एक romance भी है बट सल्मान का kissing scene नहीं है जो आज तक देखने को नहीं मिला है अली अबास चाहते थे उनसे किसिंग सीन करवाना बड़ सल्मान ने कह दिया कि वो शारुखान की गलती नहीं दोहराना चाहते हैं द्रसल आपको शारुखान साहब की फिल्म जब तक है जहां का वो सीन तो यादी होगा जिसमें शारुखान साहब ने अपना वादा तोड़ते हुए पहला ओन स्क्रीन किस किया था वो भी कट्रीना कैफ के साथ उसके बाद शारुखान साहब के फैंस ने शारुख को धो ही दिया था कि उन्होंने जब वादा किया था कि on screen ऐसा किस नहीं करेंगे, उनकी एक image बनी हुई थी, उसके बावजूद उन्होंने किया, तो fans के reaction तो आना था, बस इसी चीज से सबक ले बैठे हैं सल्मान खान सहाब, वैसे देखा जाए, तो सल्मान ने आज तक on screen romance में कोई ऐसी चीज नहीं की है, जो देखना awkward हो, वैसे सल्मान से भी जब पूछा गया कि शाहरुक कर सकते on screen kiss, तो आप क्यों नहीं कर सकते, तो सल्मान ने कहा कि बस मुझे इसकी जरूरत महसूस नहीं होती है, जब सारा romance बिना किसिंगे ही इतनी अच्छे तरीके से दिखाया जा सकता है, तो किस करने की जरूरत कहा है, अब चाहे अलियाबास जफर कितना भी कहते रहें, कटरीना को किस कर लो, किस कर लो, लेकर सल्मान मिया जो है, वो नहीं माने, वैसे सल्मान की दबंग इमेश देखके लगता तो नहीं है, कि उन्हें शर्म आती होगा, उन्हें डर लगता होगा, बस वो सारी चीज़ें इसी लिए है क्योंकि सल्मान ये मानते हैं कि उनकी फिल्में जो होती है पुरा परिवार देखती है उनकी फिल्में यूथ देखता है, उनकी फिल्में बच्चे देखते हैं तो वो उनके सामने कोई भी गलत उधारन पेश नहीं करना चाहते हैं तो सल्मान के पास अपने फिल्म में सूपर डूपरेट करवाने के लिए और भी बहुत सारे ओजार हैं, दूसरे छोड़ो यार बस उनकी दबंग इमेज जो है, जो उनका स्टाइल है, जो एटिट्यूट है, वही एक फिल्म के लिए काफी हो जाता है, उसके बाद उनकी फै